Hello friends, welcome to our channel ias with harimohan. कैसे हो दोस्तों? आई होप अच्छे होंगे। आई होप आपको हमारी क्वेश्चन बेस्ड इंफॉर्मेशन समझ में आ रही होगी। टॉपिक या क्वेश्चन से संबंधित कोई भी परेशानी आपको हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि हम current affairs related issue and articles को क्वेश्चन आंसर्स के रूप में डिस्कस करेंगे, जो यूपीएससी एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होंगे। इसी क्रम में आज का हमारा क्वेश्चन international relation से संबंधित है, जो जीएस पेपर टू का पार्ट है। तो आइए दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, चीन इसके संस्थापक सदस्यों में से एक है। दूसरा कथन है, यह एक यूरेशियन राजनीतिक, आर्थिक और सुरक्षा संबंधित संगठन है। तीसरा कथन है, इसका मुख्यालय बीजिंग में स्थित है। उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही है? ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल एक और तीन, ऑप्शन सी केवल दो और तीन, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। दोस्तों, इसके लिए आपको दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। आई होप आपने अपना आंसर चूज कर लिया होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। आइए दोस्तों, शंघाई सहयोग संगठन को डिस्कस डिटेल में डिस्कस करते हैं। यह एक यूरेशियन राजनीतिक, आर्थिक और सुरक्षा संगठन है, जिसकी स्थापना चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान द्वारा पंद्रह जून दो हज़ार एक को शंघाई में की गई थी। इसका मुख्यालय बीजिंग में स्थित है। अतः इस संदर्भ में तीनों कथन सही हैं। आइए दोस्तों, शंघाई सहयोग संगठन के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं कि किस तरह से शंघाई सहयोग संगठन यूपीएससी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और भारत इसका किस तरह से हिस्सा बना। चर्चा में क्यों? हाल ही में ही किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में शंघाई सहयोग संगठन का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें भारत सहित सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। भारत के प्रतिनिधि के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस सम्मेलन में भाग लिया। उन्नीसवें शिखर सम्मेलन के प्रमुख तथ्य। इस सम्मेलन में आतंकवाद प्रमुख मुद्दा रहा, जिस पर सभी सदस्य देशों के प्रतिनिधियों ने गहरी चिंता व्यक्त की और आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई हेतु एक साथ आने पर जोर दिया गया।
जुलाई 2015 के बाद पहली बार भारत पाकिस्तान एक साथ एक मंच पर मौजूद थे। भारत और चीन के प्रतिनिधियों ने अपने बहुपक्षीय संबंधों को मजबूती प्रदान करने के तरीकों पर चर्चा की। जैसा कि हम जानते हैं कि चीन की आतंकवाद समर्थित नीति, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव तथा चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के कारण दोनों देशों के संबंधों में तनाव उत्पन्न हुआ था। दोस्तों, शंघाई सहयोग संगठन का इतिहास जानने की कोशिश करते हैं। चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस तथा तजाकिस्तान देशों ने मिलकर 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में शंघाई पाँच की स्थापना की। बाद में 15 जून 2001 को उज्बेकिस्तान इस शंघाई पाँच समूह में सम्मिलित होकर शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना की गई। वर्ष 2005 में भारत और पाकिस्तान इस संघ में पर्यवेक्षक के रूप में शामिल हुए थे। भारत और पाकिस्तान को वर्ष 2017 में पूर्ण सदस्य का दर्जा प्राप्त हुआ। दोस्तों, आज के लिए केवल इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, एक नई इन्फॉर्मेशन जानने को मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। धन्यवाद।